फिउ! बहुत कर्मी है मैंने अगबार ने पड़ा है कि आजKY दिन सबसे ज़्यादा गर्मी हुई है अगर तुम्हें पता है तो इस बारे मेँ कुछ करते क्यों नहीं हो टोरेमोन तुम कहना क्या चाहते हो तुम्हें पता है तुम्हारे पास तो फ्यूचर गेने बहुत सारे गाज़िट है सच, मेरे पास कुछ है जिससे तुम्हें बहुत ठंड महसूस होगी पर तुम उसे हर वक्त इस्तमाल नहीं कर सकते क्यों नहीं डोरेमॉन गर्मिया बहुत गरम होने वाली है वो समय भी आएगा जब तुम्हें बहुत पसीना आएगा ये मत बोला कि उनमें से एक बल ये है प्लीज जो रेमॉन अगर तुम एक सच्चे मर्द हो तो इस गर्मी को असानी से सहलोगे ओ चिंता मत करो, मैं बहार जा रहा हूँ ठंडक पाने ओ गर्मी है कितनी गर्मी है यह तो बहुत जाता गर्मी है अंतर थोड़ा ठंडा है एक मिनिट जो मैंने कहा उसके बाद में वापस नहीं जा सकता मुझे सहर पे जाना चाहिए मेरे पास एक बहुत अच्छा आइडिया है यहां तो काफी ठंडक है बहुत अच्छा लग रहा है यह कोई तुम्हारे आराम करने के जगा नहीं है मुझे खरीदना नहीं को लिको यहां से मैं हार नहीं मानने वाला तो बारा कोशिश करूँगा अब मैं इस दुकानने जाऊँगा यहां से बाहर यह दुकानन को आराम करने के जगा नहीं चलो भागो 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 लोभी ता तुम भी यहां अरे जियान आइस क्रींग अहां यह किसे बारा यह तुम्हारी बहुत बुरी आदत है या कोई भी इस तरह से कूड़े को सडक पर फैकता है नहीं इसे डस्बिन में फैकना चाहिए बहुत अच्छे सुनियो यह आइसक्री मुझे दे दो जल्दी करो और वहां भेंगो ठीक है अरे मुझे कुछ याद आया मैंने एक मज़ेदार कहानी सुनी थी है किस तरह की कहानी जिजुका इदर आओ जियान कह रहा है उसके पास एक मज़ेदार कहानी है जल्दी आओ सर्च रुको में अभी आती हूँ अब मेरे प्यारे दोस्तो इस कहानी को ध्यान से सुनो और खास कर तुम नो बिता अच्छा ये बताओ या तुम बहादर हो बताओ मुझे जो कहानी सुनानी है फो दराएं फूब की कहानी है मैं मजाग कर रहा था असल में ये उस एंडूर помощ कहानी है जिस में मेरे डाड अपने college के दिनों में हमेशा भाग लेते थे एंडूर्च क्या है फिलकुल सही आज जैसी गर्भी है वैसे ही गर्मियों के दिनों में वो खिड़की और दर्वाजे बंद करके बहुत सारे गरम कपड़े पहन कर करमा गरम नूडल्स खाते थे क्या और जो इनसान आखिर तक डटा रहता वो जीच जाता ये सुनकर तो मुझा चकर आ रहे हैं सुनने में तो काफी अजीब लगता है पर हम अपने बुजुर्गों से कम नहीं हैं तुम्हारा मतलब ये तो नहीं की हार चलो हम अपना एक इंडियूरेंस कॉंटेस्ट करते हैं हार अपने सारे गरम कपड़े पहन कर मेरे घर आ जाओ चलो डोरे मार्म पहले इतनी गरमी है अगर उसकी बात माननी तो मर जाएंगे मुझे तो ऐसी करमी से सकत नफरत है और जी आग की बात माननी तो अच्छा एक बात बताओ क्या तुम अपनी पूरी कोशिच नहीं करोगे बिलकुल नहीं चाहिए सबसे पहले मैं ही बाहर आऊंगा और उसके बात सब लोग मिलकर म कुछ पर असेंगे तो ठीक है यह लो मैं तुम्हें एक चीज देता हूं एस्कीमो एसेंस हां ओ इस बोटल में तो स्नौ है थोड़ा सा पी कर देख लो गर्मी तो लग रही है बताओ क्या तुम्हें अभी गर्मी लेख रहा हूं क्या यह सच मुझे इस ड्रिंक की वज़े से हुआ बताओ हां यह ड्रिंक एक कूलिंग एजेंट है जब भी तुम गर्मी का नाम लोगे तो टेंपरेचर तीन डिग्री से गिर जाएगा और अगर चार बार गर्मी का न यह तो बहुत अगर यह जाएगा तो टेंपरेचर बार अगरी से गिर गया और इसका मतलब आज टेंपरेचर दोरेमान मुझे काफी ठंड लग रही है इन कपडों में तुम्हें सर्दी लग जाएगी ठंड लग रही है तुम सारा गरम कपड़े पहन लो दोरेमान मुझे बहुत ठंड लग रही है टेंपरेचर को बढ़ाओ नहीं एक बार यह एसेंस पीने के बार टेंपरेचर सिर्फ कम होता जाएगा पर अभी ठंड लग रही है ठीक है तुम्हारा ओवर्कोट बहार निकालते हैं मैं ठक गया हूँ क्या तुम ठीक हो सुनियो मैं ठीक हूँ फ्यू इन गरम कपड़ों ने तो मुझे आलशी बना दिया है तुम लोग क्या कर रहे हो जल्दी करो क्या ये कॉंटेस्स सच में होगा हां बिल्कुल लेकिन नोबिता कहा है शायद वो डर कर भाग गया है अगर वो नहीं आएगा तो बहुत पश्टाएगा देड़ जाने के लिए माफी जाता हूँ क्या पाथ है नोबिता क्या तुमी सब पेंट का ठीक हो मुझे तु ठंड लग रही है चलो अंदर चलो शुरू करें चलो शुरू करें मैंने ये कमरा बंद कर दिया है और इसमें बहुत कड़ी धूबा बड़ा जीब सा लग रहा है सुनो जो सबसे पहले आउट होगा उसे जुर्माना देना पड़ेगा नोबिता सबसे पहले आरेगा क्यूंकि उसने सबसे ज़्यादा गरम कपड़े पहन रखे हैं मैं गर्मी नहीं से पा रहा हूं मुझे पहली बार इतनी गर्मी लग रही है तब ही तो ये इंडियोरेंस कॉंटेस्ट कहलाता है शिकायत मत करो ठंड बढ़ती ही जा रही है अगर वो शब्स को ही बोल दे तो और बढ़ जाएगी इसमग टेबरेचर माइनस जो डिग्रीज है एच्छी क्या तुम स्पेस हीटर निकालोगे क्या कहा तुमने स्पेस हीटर ये एंडियूरेंस कॉंटेस्ट है है ना ओ अच्छा इडिया है परेस अच्छा लग रहा है क्यूं क्या कहते हो ठीक कहा ना हम कर्मी का नाम नहीं लेंगे जो भी नाम लेगा उसे जुनमाना बनना होगा सभी लोग सोच समझ कर अपना मूँ खोलना समझे ये तो एक दम अच्छा इडिया है बहुत ठंड है ओ नो सुनो क्या हम कर्मा गरम नूडल्स नहीं खाएंगे क्या गर्मा गरम नूडल्स खाना चाहूंगा मैं जुर्माना भरने के लिए क्यार हूं मैं हार मानता हूं मैं हार गया याद मैं भी हार गया इसकीमो ऐसे हम इसे पूरी गर्मी के सीजन में इस्तमाल करेंगे गर्मी है गर्मी है गर्मी है गर्मी है गर्मी है गर्मी है मुझे तो अब काफी थंडा लग रहा है यह पीकल काफी थंडा लग रहा है घर आ गई हूं मौम आप इतनी गर्मी है ऐसे में शॉपिंग करना म मुझे बिल्कुल पसंद नहीं ताकेशी ताकेशी क्या तो मेरे लिए शॉपिंग जाओगे बाहर कितनी गर्मी है बहुत गर्मी है मैं तो थक गई मेरा हाल उन्हें एसेंस इस्तमाल करना समझाया है ना फिर तो ढरने की कोई बात नहीं है कुछ तो गड़बर है चलो हम उपर आकर देखते हैं इस तरफ चलो हमें एसेंस का असर निकलने का इंतजार करना होगा तो मुझे दोश्मन दो